सो गाइस, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि डाटा जल्दी ख़त्म हो जाता है, वन जी बी डाटा पूरे दिन भर नहीं चलता है, डेढ़ जी बी डाटा पूरे दिन भर नहीं चलता है। क्या करें ऐसा कि हमारा जो डाटा है पूरा दिन भर चल जाए? जी हाँ गाइस, ऐसा काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स भी आते हैं कि डाटा कैसे बचाए, इस पर भी एक वीडियो लाए, डाटा कैसे बचाए, इस पर भी एक वीडियो लाए। और आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आ गया हूं कि डाटा कैसे बचाएं। शाम को जैसे ही आप घर आते हो ख़त्म हो चुका होता है, फिर आप किसी और का फैमिली में किसी और के मोबाइल से हॉटस्पॉट करके फिर आप वाईफाई यूज़ करते हैं, देन उसके बाद आपका जो डाटा है इधर उधर मैनेज करना पड़ता है। बट ऐसा बिल्कुल ना करें। आपका जो आजकल जो सबसे ज़्यादा जो डाटा यूज़ हो रहा है वो आपका जो है Instagram reels, Facebook reels, YouTube reels, इसमें ही आपका सबसे ज़्यादा डाटा खर्च हो रहा है। और इसी से आपका जो डाटा मैं बचाऊंगा, कैसे बचाऊंगा, इस पूरा प्रोसेस आपको बताने वाला हूं। जहां आप डेढ़ जी बी डाटा यूज़ कर रहे हो ना गाइस, वहां पे आप 500 या 700 एम बी तक ही डाटा यूज़ कर पाओगे। गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, ये इतना डाटा आपका मैं बचाऊंगा। और आप पूरे डाटा को रात भर आप कुछ डाउनलोड पे लगा सकते हो, कुछ भी कर सकते हो बचे हुए डाटा से। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि सारे जो पॉइंट्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ वो एक दूसरे से बिल्कुल जुड़े हुए हैं। यूट्यूब का, फेसबुक का, Instagram का और आपका व्हाट्सअप का, जो कि आपका बैकग्राउंड में डाटा चलता रहता है और उसको कैसे जो है आपको यूज़ करना है, वो कैसे आप उसको ऑफ कर सकते हैं। ये ऑन और ऑफ, ये बस आपको इनकी सेटिंग में जाना और कुछ जो आपको ऑन और ऑफ ही करना, बस इतना सा ही काम होगा। आपका जो डाटा है काफ़ी ज़्यादा सेव होने वाला है। जी हाँ गाइस, तो चलते हैं स्क्रीन पे। उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि आपको आगे भी और भी इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहें। तो चलते हैं स्क्रीन पर। सबसे पहले अपने यूट्यूब के होम पेज पे आ चुका हूँ और यूट्यूब के होम पेज पे आने के बाद जो है मैं सबसे पहले अपने प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैं प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ, प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद मैं सेटिंग में आता हूँ। देन सेटिंग में आने के बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं। देन यहाँ पे जो है आपको वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो सबसे पहले मैं वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस पे क्लिक करता हूँ तो आपको जो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि video quality on mobile network, auto, higher picture quality, data server. आप कुछ भी अगर वीडियो डाउन देखते हो तो आपको डाटा के हिसाब से जो है आपका वीडियो डाटा जैसा आपका डाटा सर्वर होगा उसी हिसाब से आपको चलना है। तो सबसे पहले आपको डाटा सर्वर पे क्लिक कर देना। देन उसके बाद जो वीडियो क्वालिटी ऑन वाईफाई, जब आप वाईफाई करते हो तब भी आप डाटा सर्वर पे क्लिक करोगे तो काफ़ी अच्छा होगा। उसका भी डाटा आप यूज़ नहीं, आ, उसका भी जो डाटा है आप अच्छे से यूज़ कर पाओगे और काफ़ी कम जो है आपका डाटा खर्च होने से बच जाएगा। तो आप ये डाटा सर्वर का ऑप्शन पे आप ऑन कर दीजिएगा तो आपका डाटा काफ़ी ज़्यादा बचेगा। देन उसके बाद चलते हैं फेसबुक पे। जैसे मैं फेसबुक पे आता हूँ, फेसबुक पे आने के बाद जो है मैं यहाँ पे वीडियोस पे क्लिक करता हूँ। वीडियोस पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, जैसे कि मैंने इस वीडियो पे क्लिक कर दिया और इस वीडियो पे क्लिक करने के बाद जो आपको कुछ इस प्रकार का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। जैसे वीडियो पे क्लिक करेंगे आपको साउंड और रिसाइज का और सेटिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं सेटिंग पे क्लिक करता हूँ। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद जो है आपको डाटा सर्वर दिख रहा होगा। तो डाटा सर्वर को मैंने ऑलरेडी ऑन किया हुआ है, आपको भी इसे ऑन कर देना ताकि आपका जो वीडियो है फेसबुक पे से भी काफ़ी ज़्यादा डाटा आपका सेव हो जाएगा। देन उसके बाद चलते हैं Instagram पे।
तो मैं Instagram के होम पेज पे आ चुका हूँ और होम पेज पे आने के बाद जो Instagram के प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ, प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद जो है मैं यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करता हूँ, थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद मैं सेटिंग पे क्लिक करता हूँ। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद जो आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। देन उसके बाद जो है मैं अकाउंट्स पे क्लिक करता हूँ। ये अकाउंट्स पे जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। देन उसके बाद आपको सेकुलर डाटा यूज़ का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो मैंने इसे ऑन कर देना है। डाटा सर्वर जैसे मैं ऑन करता हूँ तो इसमें जो मेरा काफ़ी ज़्यादा, जैसे मैं रील्स देखता हूँ उसमें काफ़ी ज़्यादा जो डाटा है खर्च होता है, वो काफ़ी सारा जो डाटा मेरे को खर्च होने से बच जाएगा। देन उसके बाद चलते हैं व्हाट्सअप पे। मैं व्हाट्सअप की सेटिंग में आ चुका हूँ। व्हाट्सअप की सेटिंग में आने के बाद जो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है कि स्टोर, स्टोरेज एंड डाटा। तो यहाँ पे, यहाँ पे स्टोरेज एंड डाटा देखने को मिल रहा होगा कि आपका स्टोरेज मैनेज स्टोरेज 1.2 जी बी का हो गया और यूजलेस डाटा फॉर कॉल्स। आप अगर कोई वीडियो कॉल या कॉल्स करते हैं तो आपको जो डाटा कम से कम खर्च हो उसके लिए आपको इसे ऑन कर देना है। देन उसके बाद जो है यहाँ पे व्हेन यूजिंग मोबाइल डाटा, अगर आप इसे ऑन रखते हैं, अगर आप या फोटोज़, वीडियोज़ या डॉक्यूमेंट्स वगैरह कुछ भी ऑन करते हैं तो आपका कुछ भी देखे बिना ही वह वीडियो, फोटो या डॉक्यूमेंट्स आपको ऑलरेडी ऑटोमेटिक डाउनलोड होकर आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो आप इसे भी यहाँ से सारा अनक्लिक कर दें, जैसे कि ये क्लिक हो रहे हैं तो इसे अनक्लिक कर दें और आपका जो है कुछ भी आपके बिना मर्जी के यहाँ से कुछ भी डाउनलोड नहीं होगा। फिर उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं फ़ोटो अपलोड क्वालिटी। अगर आप कोई भी फ़ोटो, अ, आप, अ, स्टेटस वगैरह या कहीं पे भेज रहे हो तो आपको जो है अपने डाटा के अनुसार उसे कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे बेस्ट क्वालिटी कर रखा है ताकि किसी को फ़ोटो वगैरह भेजना हो तो वो अच्छी होनी चाहिए कम से कम। वो डाटा सर्वर मैंने नहीं कर रखा, अगर आप करना चाहें तो वो कर सकते हैं। देन उसके बाद अपन चलते हैं प्ले स्टोर पे। जी हाँ गाइस, प्ले स्टोर से भी आपका काफ़ी ज़्यादा डाटा यूज होने से आप बचा सकते हैं। तो कैसे, वो चलते हैं प्ले स्टोर पर। तो मैं प्ले स्टोर के होम पेज पे आ चुका हूँ और प्ले स्टोर के होम पेज पे आने के बाद जो है मैं प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे सबसे पहले आपको, अ, काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। तो मैं सबसे नीचे आ जाता हूँ सेटिंग में। तो सेटिंग में आने के बाद जो है आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो मैं सबसे पहले क्लिक करता हूँ नेटवर्क प्रेफरेंस पे। तो नेटवर्क प्रेफरेंस पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे app download preference, auto update preference, तो यहाँ पे इस पे जैसे आप देखेंगे कि बैकग्राउंड में अगर आपका कोई सा भी एप्लीकेशन अगर अपडेट मांगता है तो ये आपसे बिना पूछे ही अपडेट कर देता है, जिससे भी आपका डाटा जो है काफ़ी ज़्यादा, अ, ऑटोमेटिक ही यूज हो जाता है। देन उसके बाद आप देखते हैं कि डाटा कहाँ गया, वो आपको उसका पता नहीं चलता और वो बैकग्राउंड में ही आपका जो डाटा है वो अपडेट कर, अपडेट एप्लीकेशन को अपडेट होने में खर्च कर लेता है। इस पर क्लिक करोगे तो जैसे ही कोई एप्लीकेशन अपडेट मांगेगा तो वो सबसे पहले आपसे पूछेगा, परमिशन लेगा, देन उसके बाद ही एप्लीकेशन अपडेट होगा। तो आप इन चीज़ों को बिल्कुल आप डाटा सर्वर को ऑन कीजिएगा, आपका जो है काफ़ी ज़्यादा डाटा खर्च होने से बचेगा। जी थैंक यू.